jai hind साथियों, तो आइए आज का सेगमेंट शुरू करते हैं। आज अभी जो एक तरह से ज्वलंत मुद्दा है, जो अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद है, उसके जो अध्यक्ष थे Mahant Narendra Giri दास, इन्होंने एक तरह से फांसी लगाकर अपनी जान दे दी है। और ये इन्होंने अपने जो यहाँ इलाहाबाद में जो प्रयागराज में एक तरह से इनका जो आश्रम था वहाँ पर ये घटना घटी है। तो आइए इसी के बारे में देखते हैं। ये महंत जो Narendra giri हैं, अभी आपको दो नाम ज़्यादा सुनने पड़ेंगे, एक तो Mahant Narendra Giri और एक आनंद गिरी। तो ये Mahant Narendra Giri हैं और ये एक तरह से अखाड़ा परिषद के अध्यक्ष हैं और एक तरह से इसमें चौदह अखाड़ा हैं और सारे बहुत बड़े बड़े अखाड़ा हैं एक तरह से, जो एक तरह से बहुत बड़ी खबर है ये। तो इसी के साथ में देखते हैं। और ये इनकी सुसाइड नोट, तो इसमें इन्होंने यही लिखा है कि मैं Mahant Narendra Giri, और यहाँ पर देखिए ये टोटल आठ पेज था, ये स्कैन कॉपी मुझे मिला है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे ये आठ बटे पंद्रह, ये आठवां है। और यहाँ पर मेरे पास में दो कॉपियाँ हैं अभी इसकी, हो सकता है और भी लिखा हो, लेकिन अब देखते हैं दो में क्या। और डेट यहाँ पे तेरह तारीख की है। तो ये इनके अंदर एक तरह से इस तरह की टेंडेंसी, सोसाइटल टेंडेंसी बहुत पहले से ही चल रही थी। तो आइए देखते हैं। मैं Mahant Narendra Giri, आज मेरा मन आनंद गिरी के कारण विचलित हो गया। हरिद्वार से ऐसी सूचना मिली कि आनंद गिरी कंप्यूटर, इन्होंने कंप्यूटर पहली बार नहीं सही से लिखा है, फिर इसके बाद में ऊपर लिखा है, के माध्यम से एक लड़की के साथ मेरी फ़ोटो जोड़कर गलत काम करते हुए बदनाम करेगा। आनंद गिरी का कहना है, महाराज यानी मैं कहाँ तक सफाई देते रहेंगे। मैं जिस सम्मान से जी रहा हूँ, अगर मेरी बदनामी हो गई तो मैं समाज में कैसे रहूँगा। इस अच्छा मर जाना ही ठीक है। Mahant Narendra Giri. अब देखिए कितना एक तरह से ये इनका मन जो एक तरह से लिखा है। फिर देखते हैं, अगर आज मैं आत्महत्या कर रहा हूँ जिसकी पूरी जिम्मेदारी आनंद गिरी, आधा प्रसाद तिवारी, जो पहले पुजारी व उनको मैंने निकाल दिया था। पहले पुजारी थे और इन दोनों को इन्होंने एक तरह से जो अखाड़ा परिषद है यहाँ से निकाल दिया था। और संदीप तिवारी सन ऑफ आधा तिवारी, जो संदीप तिवारी है ये आधा तिवारी का एक तरह से बेटा है और आधा तिवारी और जो आनंद गिरी ये दोनों एक साथ में निकाले गए थे, तो इसके बेटा भी निकाला गया था। तो अब समझ सकते हैं तीन लोग हैं। आ, की हो गई। वैसे मैंने पहले ही आत्महत्या करने जा रहा था, लेकिन हिम्मत नहीं कर पा रहा था। एक ऑडियो, इनकी हिंदी एक तरह से जो आ, हमारे एक पीढ़ी ऊपर है उनकी हिंदी ऐसे ही लिखते हैं। एक ऑडियो कैसेट आनंद गिरी जारी किया था, मतलब इसके पहले भी उसने आनंद गिरी ने एक तरह से ऑडियो कैसेट जारी किया था, जिसमें इनको एक तरह से जिससे मेरी बदनामी हुई थी, तो उससे ये आहत हैं, ये लिख रहे हैं आज मैं हिम्मत हार गया, और लास्ट लाइन लिख रहे हैं आज मैं हिम्मत हार गया। तो इस तरह से है। तो आइए देखते हैं टोटल और क्या है। और इसी के साथ में ये जो यूपी के सीएम हैं योगी आदित्यनाथ, उन्होंने एक तरह से जाकर आज ही उनको अंतिम श्रद्धांजलि अर्पित की और ये उनके कुछ लाइन लिखा उन्होंने। और इसी के साथ में आइए देखते हैं कि ये अखाड़ा परिषद मतलब क्या है और किस तरह का इन्फ्लुएंस रखता है और एक तरह से पॉलिटिकल भागीदारी में क्या ये इलेक्शन लड़ता है या लड़वाता है, क्या है एक्चुअल में, तो उसी के बारे में आइए देखते हैं। और मैं आपको ये एक और इन्हीं से रिलेटेड है, जो Mahant Narendra Giri हैं, ये एक तरह से शाम को छः बजे लगभग ये सूचना आई कि ये जो अध्यक्ष हैं इनकी संदिग्ध परिस्थिति में एक तरह से आ, मौत हो गई है। और फिर सुसाइडल नोट जो मैंने अभी आपको दिखाया, और ये इसलिए हुई है कि आनंद गिरी की प्रताड़ना से और कुछ ज़मीन की बिक्री और ख़रीद से लेकर भी दोनों के बीच कुछ विवाद चल रहा था। तो एक तो एक इज्जत बेइज्जती वाली सवाल थी और एक प्रॉपर्टी इशू था, और एक ऐसा भी हो सकता है कि ऐसा था भी कि वो अपने उत्तराध एक तरह से उत्तराधिकारी के बारे के तरह से अपने आप को देख रहे हों जो आनंद गिरी हैं। तो इस तरह से ये यहाँ पे फ़ोटो, ये आनंद गिरी हैं और ये जो Narendra giri जो अब दुनिया में नहीं रहे, और ये अभी एक तरह से हैं। और इसके साथ में ये जो अखाड़ा परिषद के एक तरह से महान तो थे ही ये, ये जो बड़ा हनुमान बड़े हनुमान जी की मंदिर है प्रयागराज में संगम तट पे, उसके भी ये मुख्य पुजारी थे। और इसी के साथ में जो अखाड़ा परिषद है इसकी लैंड है नोएडा में, और बहुत सारी प्रॉपर्टी इसके नाम है, और वहाँ पर भी प्रॉपर्टी प्रयागराज में भी है। तो इस तरह से यहाँ पर क्लैशेस है। तो अभी अब शुरू से हम देखते हैं कि एक्चुअल में अखाड़ा और इसका क्या एक तरह से है।
तो अभी देखते हैं ये जो अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद है, जिसको शॉर्ट में ए वी ए पी कहते हैं, ये एक तरह से ऑल इंडिया अखाड़ा काउंसिल भी है, जो हिंदू संतों की, एक तरह से साधुओं की इंडिया में एक काउंसिल है। मतलब यहाँ पे जो इंडिया के साधु हैं पूरे इंडिया से, वो इसमें एक तरह से अपना ऑर्गेनाइजेशन बनाए हैं। और इसी के साथ में इसमें चौदह अखाड़े हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे चौदह अखाड़े हैं। और जो ऑर्गेनाइजेशन है हिंदू साधु संतों की है, निर्मोही अखाड़ा। एक तरह से जो आपने बहुत बार नाम सुना होगा, और अगर आपने अयोध्या वर्डिक्ट देखा हो, बहुत कम से कम एक हज़ार पेज से ज़्यादा था, क्या ही कोई पढ़ेगा ज़्यादा, लेकिन जो मोटा मोटा उसमें था उसमें निर्मोही अखाड़ा भी एक पार्टी था। और ये राम जन्मभूमि डिस्प्यूट जो अयोध्या का जजमेंट आया था उसमें एक तरह से पार्टिसिपेटरी था। तो ये निर्मोही अखाड़ा ये चौदह अखाड़े का ही एक पार्ट है। और इसी के साथ में जो श्री दत्तात्रेय अखाड़ा है, और इसी के साथ में और भी दो प्रोमिनेंट अखाड़ा हैं, वो भी इसी के पार्ट थे। तो आप देख सकते हैं चौदह ये और इसके साथ में दो और, तो बहुत बड़ा ऑर्गेनाइजेशन एक, एक को लीड कर रहे थे। तो उसी के उत्तराधिकार का क्लैश था और देखिए क्या क्या हुआ। और फिर अभी तो बहुत कुछ इसमें क्लू आएगा, क्योंकि अभी पुलिस एक तरह से पुलिस ने किसी को गिरफ्तार अभी नहीं किया है। अभी देखते हैं क्या होता है, क्योंकि इलेक्शन भी आने वाले हैं, तो देखते हैं क्या होता है। अभी देखते हैं अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद है, ये कब फॉर्मेशन, इसका फॉर्मेशन अठारहवीं सेंचुरी में हुआ था और ये रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन है और हेडक्वार्टर इसका है अयोध्या में। लोकेशन इंडिया आप जानते हैं, लीडर Narendra giri ये अब तक की है। और जो मेन ऑर्गन है इसकी कमेटी है, जिसमें एक तरह से चौदह अखाड़े हैं और दो अन्य भी हैं। और इसी के साथ में जो अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद है, ये जो हिंदुओं की अखाड़ा सिस्टम है, अखाड़ा बेसिकली इसको रेसलिंग, आपने नाम भी सुना होगा, एक तरह से रेसलिंग रिंग होती है, उसको अखाड़ा कहते हैं। लेकिन यहाँ पर एक तरह से इसलिए रेफ़र किया जा रहा है अखाड़ा का कि ये प्लेस ऑफ डिबेट है, यहाँ पे हम डिबेट करेंगे, शास्त्रार्थ करेंगे। और ये जो चौदह एक तरह से अखाड़े हैं, ये हिंदुइज़्म और हिंदू फिलासफी को बताएंगे, आगे बढ़ाएंगे और उनका प्रचार प्रसार करेंगे। और इसी के साथ में जो ज़्यादातर अखाड़े हैं वो वैष्णव हैं। वैष्णव जो आप अगर दो धर्म देखें, जो सनातन धर्म है वो तो बहुत पुराना है, उसके बाद में अगर आप देखें शैवाइट है, और शैवाइट लोग ऐसे करके इस तरह से ये शैवाइट का है। और इसी के साथ में जो वैष्णव हैं ये ऐसे रहते हैं। तो जो वैष्णव हैं वो वर्टिकल हैं, आप ऐसे कह सकते हैं वर्टिकल हैं, और जो शिव को मानने वाले हैं वो हॉरिजेंटल हैं। तो आप, आपको याद भी रहेगा, इस तरह से कभी भूलेंगे भी नहीं। और इसी के साथ में ये जो वैष्णव हैं वो विष्णु के भक्त हैं और जो शैवाइट हैं वो शिव के भक्त हैं। तो एक तरह से अखाड़े में ज़्यादातर इन दोनों धर्मों की बहुत ज़्यादा मान्यता है। इसके अलावा दक्षिण के भी हैं, शंकराचार्य भी हैं, वो अभी हम देखेंगे। और ये देखें जो अखाड़ा है ये एक तरह से आठवीं सेंचुरी में, आपने सुना होगा कि आठवीं सेंचुरी में चार धाम की स्थापना की थी शंकराचार्य ने। और जो शंकराचार्य थे ये केरल से आते थे और इसके बाद में इन्होंने चार चारों धामों की स्थापना की थी। और ये एक तरह से जो सात अखाड़ा हैं वो उस समय इन्होंने इस्टेब्लिश किया था। उसमें एक तरह से जो नाम है उनके पॉसिबल दस नाम हैं, वो दसनामी, महानिर्वाणी, निरंजनी, जू, जूना आपने सुना ही होगा, अटल, आवाहन, अग्नि, आनंद, अखाड़ा। तो इस तरह से इसमें से दस अखाड़ा एक तरह से तब से लेके चले आ रहे हैं। और अर्लीस्ट रिकॉर्डेड बताते हैं कि जो ये अखाड़ा है ये ये आप जैसे ये आभाना अखाड़ा है ये पाँच सौ सैंतालीस सी ई मतलब पाँच सौ सैंतालीस ईसा पूर्व से भी था। तो बहुत पुराने पुराने अखाड़े हैं। और वैसे भी काशी और प्रयागराज तो बहुत पुराना, प्रयाग तो वैसे ही प्रयाग को ऐसा माना जाता है कि वहाँ पर ब्रह्मा ने यज्ञ किया है और बहुत ही प्राचीन एक तरह से प्रयागराज है। जितने भी तीर्थ हैं उनका तीर्थ राज उसको बोलते हैं, वो सब में राज करता है। और इसी के साथ में जो मुस्लिम पीरियड था और इसके बाद में जो लेटर ब्रिटिश रूल था, वहाँ पर भी जो अखाड़ा है इनको एक तरह से ऑर्गेनाइज रखा गया टुगेदर। और जो कुंभ है, कुंभ मेला, ये हिंदू रिलीजन और कल्चर को जो दिखाता है ये चलता रहा। और इसी के साथ में पंद्रह सौ पैंसठ में जो मधुसूदन सरस्वती थे, इन्होंने एक तरह से शुरू किया अखाड़े में एक तरह से मिलिट्री फोर्सेस तैयार करना जो रेजिस्ट करेगी इन्वेजन को और प्रोटेक्ट करेगी हिंदुओं को। तो ये कौन थे? ये मधुसूदन सरव सरस्व सरस्वती थे। इन्होंने पंद्रह सौ पैंसठ में एक तरह से ये आर्म मिलिट्री रेज की। और जितने भी आप देखते हैं नागा या किन्नर या जितने भी तरह के अखाड़े हैं वो इसमें हैं। और अभी आप देखते हैं जो ये अखाड़ा परिषद है ये पार्टिसिपेट नहीं करता है किसी भी तरह के इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में। हाँ, लेकिन एक तरह से इम्पोर्टेंट है हिंदू सोसाइटी में जो हिंदी हिंदू लीडरशिप है, जिस चाहे वो वीएचपी हो या संघ परिवार हो, तो एक तरह से जो इनका ऐसा माना जाता है कि जितनी भी राइट विंग पार्टी हैं उनमें ये जो राइट थिंकिंग होते हैं या जो धर्म पे थोड़ा ज़्यादा जोर रखते हैं वो उन्हीं को सपोर्ट करते हैं। तो ये एक तरह से जैसे वीएचपी है, विश्व हिंदू परिषद है, तो इनको भी सपोर्ट मिला है। और कभी-कभी इनको इन्होंने परिषद, जो अखाड़ा परिषद है, इसने वीएचपी के ऊपर काफ़ी मतलब तनातनी भी हुई है कि आप ऐसा नहीं कर रहे हैं, ऐसा करें, तो वो भी सारी चीज़ें कई बार न्यूज़ में आती रहती हैं। और इसी के साथ में दूसरा जो अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद है, ये एक तरह से जो राम जन्मभूमि टेंपल है उसमें बहुत ज़्यादा एक तरह से मूवमेंट चलाया इन्होंने ही। और जो डिमोलिश हुई बाबरी मस्जिद अयोध्या में, उसका उसके बाद में जो कंस्ट्रक्शन है उसके लिए जैसे ईंटों का वीएचपी ने किया था कि हर कोई ईंट ला के रखेगा, और इसके अलावा जितना भी डोनेशन और ये सारी चीज़ें थी, तो ये अखाड़ा ही पीछे से बैक कर रहा था। और इसी के साथ में जो जो साइड ऑफ बर्थ है राम भगवान की, और उसके अलावा जो एट एक तरह से मोस्ट पॉपुलर अवतार हैं मटीरियल अपीयरेंस में विष्णु के, जो राम हैं, उनको एक तरह से उनको उनके लिए लड़ाई लड़ना ये परिषद ने ही किया था, अखाड़ा ने ही किया था, क्योंकि कांग्रेस लीडर और बाकी लोग जो लेफ़्ट के या एक तरह से मॉडरेट लीडर थे, वो उन्होंने तो यहाँ तक भी कह दिया था कि राम एक सिर्फ राजा थे, कोई भगवान नहीं थे, उनके लिए इस तरह का लड़ना या इस तरह का ज़रूरी नहीं है। तो ऐसी भी आपने सुनी भी होगी इस तरह से। और फिर 1989 में जो निर्मोही अखाड़ा है, इसने लिटिगेशन फाइल की एक तरह से कि जो साइड है इसको देखा जाए और इसके बारे में एक तरह से जजमेंट दिया जाए। और इसके बाद में 2010 में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने जजमेंट दिया कि एक तरह से वन थर्ड ऑफ साइड है वो अखाड़ा के कंट्रोल में दे दी जाए, लेकिन किसी ने भी नहीं माना था। और बाद में फिर वो चलता रहा और फिर जनवरी 2019 में ये एक तरह से जो तेरह रिकॉग्नाइज अखाड़ा हैं और जूना अखाड़ा, ये एक तरह से लार्जेस्ट अखाड़ा हुए। और सेवन अखाड़ा जो फाउंड किए गए थे आदि शंकरा के द्वारा, आदि शंकराचार्य के द्वारा, उनमें से तीन हैं जो अखाड़ा हैं वो निर्वाणी अनी अखाड़ा, दिगंबर अनी अखाड़ा और निर्मल अनी अखाड़ा। तो अभी भी सात में से तीन अभी भी एक तरह से चल रहे हैं और वो सातों कहीं ना कहीं मर्ज हुए हैं। तो एक तेरह तो ये ये और ये जूना अखाड़ा, ये मिला के चौदह अखाड़ा टोटल हैं। और जो बाघम्बरी मठ है वहीं पे इनका जो जो महंत हैं Narendra giri, इनका जो बाघम्बरी मठ है वहीं पे इनकी एक तरह से जो शरीर है, जो इनकी डेथ हुई है, वहीं से मिला है। और इसी के साथ में जो श्री पंचदशानम जूना अखाड़ा, ये बनारस में है। अभी सबके बारे में आप देखेंगे कि कहाँ कहाँ है। तो ये पंचदशानम जूना अखाड़ा बनारस में इसकी जो प्रेजेंस है। और इसी के साथ में ये तेरह अखाड़ा में सबसे ज़्यादा बड़ा है। और जूना अखाड़ा एक तरह से दसनामी संप्रदाय को फॉलो करता है और शैविज़्म भगवान शिव को मानता है और जो आदि शंकराचार्य थे उन्होंने इस्टेब्लिश किया था। और लॉर्ड दत्त दत्तात्रेय को ये पूजते हैं। इसके साथ में किन्नर अखाड़ा है, ट्रांसजें ट्रांसजेंडर अखाड़ा आप कह सकते हैं, किन्नर को इंग्लिश में ट्रांसजेंडर कहते हैं। और ये एक तरह से जूना अखाड़ा के अंडर में आ रहा है ये जो किन्नर अखाड़ा है। इसी के साथ में श्री पंचायत निर्वाणी अखाड़ा ये प्रयागराज में है और ये सेकंड लार्जेस्ट अखाड़ा है। और ये बनाया बनाया गया था 904 ईस्वी में गुजरात में। और निरंजनी अखाड़ा है, ये वर्शिप करता है कार्तिकेय को, जो भगवान शंकर हैं उनके बड़े बेटे कार्तिकेय हैं और फिर गणेश जी हैं। और जो निरंजनी अखाड़ा है ये भी एक तरह से कंसिस्ट करता है एजुकेटेड पर्सन को, जो डॉक्टरेट रहते हैं और ग्रेजुएट रहते हैं, तो इस तरह से है। और आगे और भी देखें अगर तो आप श्री पंच अटल अखाड़ा, ये इसका भी सेंटर बनारस में है, ये ओल्डेस्ट अखाड़ा है। और एक तरह से इसमें भगवान गणेश की पूजा होती है। और जो भैरव प्रकाश भाला और सूर्य प्रकाश भल्ला हैं, इन्होंने एक तरह से होली सिंबल माना जाता है इनको। और फिर श्री पंच पंचदशानाम अस्वान अखाड़ा, ये भी बनारस में ही है, क्योंकि काशी भी बहुत प्राचीन नगरी है। ऐसा माना जाता है कि भगवान के शिव के जो त्रिशूल हैं उसके जो बीच वाला सिरा है उसकी नोक पे ये काशी बसी हुई है, ऐसा एक तरह से माइथोलॉजी है। और ये भी दत्ता दत्तात्रेय को पूजते हैं। और इसी के साथ में तैपोनिधि श्री आनंद पंच पंचायती अखाड़ा है, ये नासिक में है। नासिक आप जानते हैं महाराष्ट्र में है। और ये सेकंड ओल्डेस्ट अखाड़ा है। और यहाँ पे जो एक तरह से डेटी है जो अखाड़ा में, वो देव भुवन भास्कर सूर्य नारायण करके हैं, उनकी पूजा होती है, अखंड पूजा होती है। और इसी के साथ में श्री पंचायती महा निरंजनी अखाड़ा है, ये भी प्रयागराज में ही है। और यहाँ पे जो एक तरह से पूजा होती है वो कपिल मुनि की। और इसी के साथ में होली सिंबल में जैसे भैरव प्रकाश भल्ला हैं और सूर्य प्रकाश भल्ला हैं, ये होली सिंबल में माने जाते हैं। और इसी के साथ में जो श्री पंचदशानम पंचायती अखाड़ा है, ये श्री शंभु पंचांगनी अखाड़ा, ये जूनागढ़ में है। और ये ब्रह्मचारी सेंट जो होते हैं, ब्रह्मचारी संत होते हैं, जो आजीवन ब्रह्मचारी होते हैं, उनका एक तरह से ये एक अखाड़ा है। और इसी के साथ में ये अलग है, डिफ़र है अदर शैवाइट अखाड़ा से, क्योंकि ये धूनी प्रैक्टिस नहीं करते हैं। और जो धूनी होती है ये फायर सेक्रीफाइस होती है। आप कहीं भी जाएंगे किसी भी आश्रम पे तो वहाँ पे आप देखेंगे एक यज्ञ जैसे कॉर्नर होता है, उसी की तरह से धूनी वहाँ पे बहुत लकड़ियाँ जलती रहती हैं और उसमें जो साधु संत होते हैं ठंडी के दिनों में अपने जो जल कहेंगे उसको गर्म करते हैं और कुछ भी जो बनाना वनाना रहता है उसमें थोड़ा मोड़ा वो भी गर्म करते हैं। और इसके अलावा तो अखाड़े में अगर आप जाएंगे तो देखेंगे कि कितने बड़े बड़े वहाँ पर जो खाने रसोइया है, अगर आप देखेंगे तो कहेंगे क्या है ये, इतना बड़ा बड़ा कौन खाएगा, मतलब बहुत ही बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है ये। और इसी के साथ में जो फायर सेक्रीफाइस है इसी को कहते हैं धूनी। और जो एंटोक्सियंट और इसी के साथ में जनेऊ है, जिसको सेक्रेट मानते हैं, थ्रेट है, एक धागा होता है, तो वो भी ये धारण कर ये धारण नहीं करते हैं, सॉरी ये कंज्यूम नहीं करते हैं कोई भी बाहरी चीज़, और ना ही जनेऊ पहनते हैं, ये भस्म लगाते हैं। और एक तरह से जो दिगंबर अनी अखाड़ा है, दिगंबर आप जानते हैं जैन धर्म से रिलेटेड है, तो ये बैरागी अखाड़ा है। बैरागी वही होता है जो जिसको संसारिक मोह माया से एक तरह से छुटकारा मिल गया है, जिसने अपने आप को संसार से अप आ, हटा लिया है। एक तरह से वो अलौकिक जीवन की ओर ओतप्रोत है या अलौकिक जीवन की तलाश में लौकिक से अलौकिक की तरफ जा रहा है। मतलब ये लोक से दूसरे पर आ, जो दूसरा लोक है उसकी तरफ वो सोच रहा है या ध्यान कर रहा है या एक तरह से योग के द्वारा उसको पाना चाहता है। और फिर जो वैष्णव है, इसी के साथ में जो वैष्णव वैष्णव है वो भी अभी मैंने बताया भी कि विष्णु के ये फॉलोअर हैं। और तीन अखाड़ा और भी हैं इसके अंदर ही, निर्मोही अनी अखाड़ा ये मथुरा में है और ये एक तरह से वृंदावन में फॉर्म किया गया था अठारह वैष्णव ग्रुप के द्वारा, और इसमें लॉर्ड हनुमान की पूजा होती है। और जो श्री दिगंबर अनी अखाड़ा है ये सबरकंथा में है, और श्री निर्वाणी अनी अखाड़ा ये अयोध्या में है इसका हेडक्वार्टर। तो इस तरह से हमने देखा। और जो निर्मल अनी अखाड़ा है इसको इसके अंदर भी तीन अखाड़ा हैं। एक्चुअल में ये अखाड़े के अंदर अखाड़ा है, जैसे ये उदयसीन के नाम से जाना जाता है, और ये श्री पंचायती बादा उदयसीन अखंड है, ये प्रयागराज में है। और यहाँ पर भी जो श्री चंद हैं उनकी प्रीचिंग है, उनकी टीचिंग है, उसको पढ़ाया जाता है। ये गुरु नानक के बड़े बेटे थे और ये 1825 में ये योगीराज निर्वाण देव जी महाराज के द्वारा हरिद्वार में बन एक तरह से स्थापित किया गया था। और श्री पंचायती नया उत्साहीन अखाड़ा जो हरिद्वार में है वो भी एक तरह से महंत सुधीर दास ने बनाया था, इस्टेब्लिश किया था एक तरह से उसको अठारह सौ छियालीस में। तो आप देख सकते हैं कितना सौ सौ साल आज़ादी से भी पुराना है। और जो डिस्प्यूट है वो श्री पंचायती बाड़ा उदयसिंह अखाड़ा अभी मतलब यहाँ पर यही बात है कि जो महंत सुधीर दास हैं इन्होंने 1846 में तो ये हरिद्वार में इसको श्री पंचायती नया उदयसीन अखाड़ा बनाया, लेकिन अभी इसमें कुछ डिस्प्यूट एमर्ज हो रहे हैं, उसकी बात हो रही है। फिर जो श्री निर्माण पंचायती अखाड़ा है हरिद्वार में, ये भी फॉलो करते हैं निर्मल संप्रदाय को, और ये इसकी स्थापना हुई थी 1856 को पंजाब में, जो दुर्गा सिंह महाराज हैं इन्होंने इसकी स्थापना की थी और ये इनके क्लोज टाइज हैं सिखिज़्म से। तो आप देख सकते हैं कि इसमें जैन और जो सनातन धर्म है, सनातन परंपरा है और सिखिज़्म भी है, और एक तरह से इसमें जितने भी धर्म हिंदुइज़्म से निकले हैं वो कहीं ना कहीं इससे जुड़ रहे हैं। तो इसी के साथ में आशा करता हूँ आपको ये थोड़ा बहुत क्लू मिला होगा इससे रिलेटेड। और इसी के साथ में ओम शांति ओम, बहुत बहुत धन्यवाद, jai hind🇮🇳।